वेलकम सोल फैमिली साल का पहला फुल मोन एस्टोलोजिकल चार्ट में कैंसर में हो रहा है लेकिन इसमें कोई संदे नहीं कि सारे प्लैनेट पर ये अपना प्रभाव डालेगा इस समय जब प्लैनेट मरकरी और मार्स दोनों रेट्रोग्रेट है बहुत जरूरी है अपने पर खास ध्यान रखने का खुद को पोशित करना है खुद की निश्पक्ष जार्ज भी करनी है अपनी फिजिकल बोडी का बहुत ध्यान रखना है और हर उस उर्जा को छोड़ना है जो काम की नहीं है लेट गो करते जाना है अपनी लाइफ में और अधिक डिसिप्लिन लेकर आना है पुरानी आदतों से छुट कारा पाना है पुरानी चीजों को रिप्लेस करना है रिस्पोंड करना है रियक्ट नहीं द्रिष्टा की तरह देखना है क्या सही है क्या नहीं अटैच नहीं होना खुद की पावर को इकठा करना है ना चिंता में डूबना है ना तनाव को इकठा करना है हर सिचुएशन में रिस्पोंड करना है ना कि रियक्ट जवाब देना सीखना है प्रतिक्रियाएं नहीं काफी इमोशन्स फुल मून के वक्त ट्रिगर होते है कोई पुरा नाज़त, कोई पेल कोई भी इमोशन ट्रिगर हो सकता है इन सभी इमोशन्स को महसूस करना है बहुत जेंटली, बहुत सोफ्टली दील करना है खुद को माफ करना है, अपने हिर्दय को खोडना है हिर्दय की शक्ती के साथ, आत्मा की शक्ती के साथ connect होते हुए इन इमोशन्स को दील करना है, heal करना है और जब ये स्ट्रोम ये आंधी की उर्जा को आप अराम से ट्रांस्म्यूट और ट्रांस्पूम करते जाओगे तो इमोशनल बैलेंस एनर्जी फिल्ड में आने लगेगा एनर्जी फिल्ड और बैलेंस और अलाइन होती जाएगी तो इस उर्जा को उपयोग करना है खुद के एक्सपैंशन के लिए चक्रास को खोलने के लिए सेल्स में से मेरिडियन पॉइंट्स में से उर्जा को रिलीज करने के लिए तो चलिए आज का ध्यान सत्र शुरू करते हैं इस दिव्य उर्जा को अपने भीतर लेकर चलते हैं कनेक्ट होते हैं और अपनी क्लिंजिंग का प्रोसेस एक्टिवेट करते हैं एकदम शान्त और स्थिर होते हुए रिल्ट की हड़ी एकदम सीधी को मलता से अपनी आखे बंद करते हुए अभमा मते देखोते देखोते तुष्टों शाहाँ अहवान करते हैं परमात्मा की उर्जा का परमसत्य की उर्जा का सभी डिवाइन स्पोर्टिव उर्जा एलाइड विद लॉफ वन लवेड लाइट स reckless holy consciousness of light इति कॉति कॉति तुष्कलकले तुष्भा लो हो दोटिकॉति कॉति तूष्कलकले शाहा all holy consciousness of ascension intergalactic and galactic federations of light yemytititis valid all divine holy raise of the creator all divine holy consciousness a-lokalakalakalे शाहा the star constellations star masters इलडडडडडडडडडडड श्म इवी इवी लिवे रे मुष्मिक मजर अटपूति टूंचाहा दैर्विघ थीडिकिन ग्ले टिकाति टूंचाहा तुम् बहुत सेक्रेट बनता हुआ एक सेक्रेट स्पेस बनता हुआ अभान करते हैं वाड़ेट लाइट ओफ ट्रास्मुटेशन का इस ग्रिट में लगातार बहती रहे जो उर्जा भी रिलीज हो रही है एकदम से वह उर्जा परमात्मा के अलोकिक प्रेम और प्रकाश की उर्जा में कन्वर्ट होती जाए इस ग्रिट में प्रवेश करें अपने हाई सेल्फ अपनी टीम ओफ लाइट हीलिंग गाइड्स असेंशन गाइड्स मेपी हीलिंग टीम का हवान करें एक गहरा श्वास लेते हुए ग्रिट की उर्जा को एब्सॉब करते हुए जो की परमात्मा की उर्जा के साथ लॉफ वन लवन डाइट की उर्जा के साथ हायर आयामों की उर्जा के साथ स्टार कॉंस्टलेशन की उर्जा के साथ मिक्स होता हुआ एलाइनमेंट में आता ह हो इलकल खर फुल्मुन की उर्जा के साथ कैने को ताहुा एक उता है एक गहरा श्वास लेते हुए उर्जा को अब्सॉब करते हुए और ब्रीदाउट करते हुए सभी टेंशन्स को, सभी स्ट्रेस को, एंजाइटी की उर्जा को, जितनी अशान्त उर्जा है, जितनी उथल पुथल वाली उर्जा है, रिलीज करते हुए और गहरा श्वास लेते हुए, हर श्वास के साथ आप अपने भीतर गहरे उतरते जा रहे हो, अपने हिर्जेश चक्र को खोलते हुए, मन में दोहराते हुए, मैं तैयार हूँ, फुन मून की उर्जा लेने के लिए, और गृट की उर्जा को एब्जोब करने के लिए, इतिति कुद दुश कततेश तुम शाहा, अपने हिर्जेश को खुलता हुआ देखना है, लाइट को रेडियेट होते हुए देखना है, इपिलाए शम, इपिलाए पपेश का तते कले को लेश, अपपपवेश शाहा, सबसे पहले कामनेस और पीस की उर्जा को, शान्ती की उर्जा को चैनल करते हुए, हर एक सेल में, हर एक और एक ओर्गन में, सबसे पहले को बादेश प्रजाख थेजाश सबसे पंपडर को, כ stronहता है, और वांता है, और अधिक शान्थ होते हुए बहती हुई ये उर्जा कामनेश पीस की उर्जा शान्थ करती हुई हर से उथल पुथल की उर्जा तनाव और एंजाइटी की उर्जा स्ट्रेस की उर्जा को रिलीस करती हुई हर बिदेशन के साथ हर एक्सेल शान्थ होता हुई स्ट्रेस फ्री होता हुई काम होता हुई मन तन आत्मा ओर दिक्षान्थ होती हुई रिलेक्स होती हुई फिल इस रिलाक्सेशन मैं श्रेश्ट आत्मा हुई मन में दोहराते हुई चागरित आत्मा हुई मैं शुद आत्मा हुई मैं चेतन आत्मा हुई परमपरकाश परमशांति वाली आत्मा हुई और अधिक्षान्त और अधिक्स्थिर' इतितितु तुशक तिक interference करे तो तुस्तों इल्कलाक्ले शिक्सा करे तुस्तों इपिपितितिश कते करे सिका करे तुस्तों यह उर्चा आपको बिल्कुल रिलैक्स करती हुई, शान्थ करती हुई, स्टिल करती हुई ताकि आप अपने अंदर की आवाज को स्पष्टता से सुन पाओ, अपनी निश्पक्ष जाच कर पाओ परम शान्थी की ये उर्चा, परम सत्य की ये उर्चा, कण कण में फैलती जा रही है और आपका शरीर और अधिक शान्थ, और अधिक काम, और अधिक पीसफुल होता जा रहा है फुल मून की उर्चा, स्टार डस्ट की उर्चा, स्टार मास्टर्स की उर्चा, स्टार कॉंस्टलेशन्स की उर्चा, लगातार भेती हुई हार चैनल में शान्त करती हुई हार एक चैनल शान्त होता हुआ 2023 का ये फुल मून नई शुरुवात नई संभावनाओं की उर्चा महसूस करें अपनी हृदय में और अपनी हृदय को एक्सपेंड कोने दे मन में दोहराते हुए मैं असंभव की सिमाहूं को लांगने के लिए तैयार हूँ अनन्त की संभावनाओं को जागरित करने के लिए भी तैयार हूँ दोहराते ही आपमें अरतिक एक्सपेльशन होने लगा है इकी का टृष ऑस फूलन के अनर्ज को लगतार अपने उर्जा शेत्र में बहने दे फुल मूज की उर्जा स्टार कॉंस्टलेशन्स की उर्जा सभी स्पोर्टिव उर्जा स्टार मास्टर की उर्जा हजारों लाखों सूरे के परकाश के समान विद्युत गती से पर बहुत ही सोफ्टली और जेंटली आपके उर्जा शेत्र में हाइर चक्रा से होती हुई ट्वेल्थ चक्रा स्टेलर गेटवे चक्रा में प्रवेश करती हुई उसे खोलती हुई ये उर्जा क्लीन करती हुई, क्लिंस करती हुई, क्लियर करती हुई, प्योरिफाइ करती हुई, एक्टिवेट करती हुई ये उर्जा कॉजल चक्रा में प्रवेश करती हुई इतुतुतु श्श्श्श्श्श्श्श्श्श्श्श्श्श्श्श्श्श्श्श्श्श्श्श्श्श्श्श्श्श्श्श्श्श्श्श्श्श्श्श्श्श्श्श्श्श्श्श्श्श्श्श्श्श्श्श् जागरित करती हुई, यह उर्जा जेंटली, सोफ्टली, आपके क्राउन चक्रा से आपके शरीर में प्रवेश करती हुई, हजारों सूरियों का प्रकाश, पूरे क्राउन चक्रा को एक्टिवेट करता हुआ, जागरित करता हुआ, क्लिंस करता हुआ, लाखों करोडों स्ट्रीम्स ओफ लाइट पूरे क्राउन चक्रा में हेर फोलिकल्स में एक एक सेल में प्रवेश होती हुई ये उर्चा पूरी स्किन में पूरी स्कल में फैलती हुई और धीरे धीरे ये उर्चा बहुत सोफ्टली जेंटली मेडुला अवलोंगेटा आपके धड़ाई के बिल्कुल पीछे इपिपिटे तुष्ट रहा माउथ ओफ गोड चक्रा से होती हुई आपके पूरे स्पाइनल कॉलम रीट की हड़ी में फैलती हुई ये उर्चा एके कौड़ी क्योंदर में इस को समय करेंग आ breeding工作 तो कि जा नर्चित पर्चões' कुछ समय को समय करतों पूरे उर्चाशth करमें फालती यूई उर्जा शेत्र में फैलती हुई, लगातार हायर चक्रा से होती हुई, स्टेलर गेटवे चक्रा से होती हुई, कौजल चक्रा से होती हुई, सोल स्टार चक्रा से होती हुई, क्राउन चक्रा से प्रविश करती हुई आपकी फिसिकल बॉडी में, माथ ओव गोर्ड चक्रा से ह थी खलित की फेल्टी हुई एक एक बड़ा में 23 इंसितन शेसे से जोड़न सीफ्र्म सहांम अपने उर्जा शेत्र में शिक्ट को महसूस करो और इन उर्जाव को बहने दो और गहरे और गहरे और गहरे और गहरे रिलीस करने दो मेल्ट करने दो डिजॉल्व करने दो बर्न करने दो ट्रांस्विट ट्रांस्वं करने दो हर उस उर्जा को जो काम की नहीं है जो सब्सक्राश को पूरे स्पाइनल कोलम में फैलती हुई गहरी लेयर्स में उतरती हुई उन अंधेरी गुफाओं में पहुचती हुई जहां अभी तक प्रकाश नहीं पहुच पाया था मैं हर एक वर्टी ब्रा में ही01 करती हुई खिलिंज करती हुई उचा पूरे वर्टी ब्रा को इती तूर्ट उच में सीका कटकुटुश हाओ पूरी बैक में फैलती हुई ई उचा फुलम् उनम की उचा यह स्ट्रस की उर्जा, एंसाइटी की उर्जा, रिलीस होती जा रही है, उर्जा फैलती जा रही है, फैलती जा रही है, शरीर के हर एक सेल में, करोणू सेल में, हर एक पार्टीकल में, और हर सेल में से स्ट्रेस की उर्जा, एंसाइटी की उर्जा, उथल की उर्जा, रिलीस होती जा रही है, एक लकले तिक्तीकले एक शा, तिकउले कले तुकुदे तुकुदे कटे तुकुदे तुषकत तुकरी करेसी का कटतुम, इतिटी पिश्टों शहा जितने भी अज्यात भय की उर्चा है अन्नोन फिर्स है वो भी रिलीस होते जा रहे हैं और जैसे जैसे ये अन्नोन फिर्स रिलीस होते जा रहे हैं आपका उर्जा शेत्र और अधिक शांत और अधिक पीस्फुल होता जा रहा है पर अधिक शांति की उर्चा हर सेल को क्लीन करती हुई और उसकी वाइब्रेशन को बढ़ाती हुई हर सेल में और जा पहुंच रही है डिजॉल्व करती जा रही है पुरानी उर्चा को हर सेल की वाइब्रेशन को फ्रिक्वेंसी को बढ़ाती जा रही है हर सेल जागरित होता जा रहा है शांत होता जा रहा है अंजाने भय की उर्चा रिलीस होती जा रही है पूरे सेल शांत होते जा रही है बोडी स्टिल होती जा रही है इनल पीस की उर्चा बढ़ती जा रही है फुल मून की उर्चा और अधिक प्रवा होती हुई बहती हुई जेंटली, सोफ्टली और धीरे धीरे ये उर्चा पूरे मेरिडियन पॉइंट्स में फैलती हुई ये शाहा हजारों लाखों सुर्यों का प्रकाश माउथ ओव गोड से होता हुआ, पूरे स्पाइनिर कॉलम से होता हुआ पूरे सेल्स में फैलता जा रहा है, पूरे मेरिडियन पॉइंट्स में प्रवेश करता जा रहा है डिजॉल करता जा रहा है कार्मिक इंप्रिंट्स को, कार्मिक लेयर्स को, स्टब्बन इंप्रिंट्स को, जितनी भी जमी हुई ओर्चा है भारी उर्चा है लगातार भेती हुई ये उर्चा मेरिडियन पॉइंट्स में पूरे मेरिडियन पॉइंट्स जितनी भी रेस्लेस्नेस की उर्चा है सब रिलीज होती हुई रिलीज करते जाना है और अपनी उर्चा शेत्र में शिप्ट को महसूस करना है एक्सपेंशन को फील करना है पूरी स्पानल कोलम एक एक वर्टिब्रा वाइब्रेट करता हुई पूरे शरीर के अंग वाइब्रेट करते हुए एक एक इलेक्ट्रोन तेजी से गूमता हुआ वाइब्रेट करता हुआ पूरा उर्जा शेत्र पोशित होता हुआ अपने हृदे को और अधिक खोलना है उसको खुलते हुए देखना है उसके पैटल्स को खुलते हुए देखना है इस उर्जा के बहाव में हर उर्जा सेंटर खुलता जा रहा है पूरे चक्रा आर स्टार चक्रा से लेकर स्टेलर गेटवे चक्रा तक पूरे के पूरे 12 चक्रा डीप लिंस होते हुए, क्लियर होते हुए पूरे 12 चक्रा डीप लिंस होते हुए मैं शुद्ध आत्मा हुँ, सात्विक गुनों से भरपूर हुँ, अततिकुष्टों शहा मैं अपने भीतर, अपना विराठ स्वरूप देख पा रही हुँ मैं परम प्रकाश, परम सुख, परम शांती, परम सत्ते की उर्जा से डीपली कनेक्टिड होती जा रही हुँ अपनी आत्मा की आवाज सुन पा रही हुँ, ब्रहमान के मेसेजिस को मैं रिसीव कर पा रही हुँ क्या रही हुँ Be in this stillness for three minutes Spine एकदम सीधी लगातार बहने दीजे इस सुर्जा को और इस सुर्जा को डिसाइड करने दे कहा जाना है क्योंकि इस उर्जा में विजडम है जहां कुछ भी जमा हुआ है उसे रिलीज करने दे इस उर्जा को अपने उर्जा शेत्र में काम करने दे और शान्त होते जाएं एकदम शान्त एकदम शान्त जहां जान्त झाल झाल एक से लेकर बारा तक सभी चक्रा डीप लिंज होते हुए, क्लियर होते हुए, प्यूरिफाई होते हुए, उर्जा शेत्र में एक ह्यूज शिफ्ट आता हुआ, परिवर्तन आता हुआ, रिदे चक्र और सभी चक्र और अधिक एक्सपेंड होते हुए, हजारों, लाखों, सूरियों का परकाश, हर एक से रेडियेट होता हुआ, और आपकी औरा से बाहर फैलता हुआ, ये ब्राइट प्रकाश, आपकी घर की सिमाओं को क्रोस करता हुआ, पूरे शहर में फैलता हुआ, कं कं को टच करता हुआ, और जहां जहां ये प्रकाश आप टच करते जा रहे हो, वहां का उर्जा का स्वरूप परिवर्तित होता जा रहा है, शिफ्ट होता जा रहा है, परम सत्ते की हुए उर्जा परम सुख की उर्जा परम शान्ती की उर्जा पूरे प्लैनेट अर्थ पर फैलती हुई सभी आत्माओं को टच करती हुई उन्हें जागरित करती हुई पूरे प्लैनेट अर्थ पर एक यूज शिफ्ट आता हुआ इस shift को महसूस करना है ये परम शांती की उर्चा उलास की उर्चा खुशी की उर्चा happiness की उर्चा शांती की उर्चा सत्य की उर्चा abundance की उर्चा prosperity की उर्चा पूरे प्लैनेट अर्थ पे फैलती हुई पूरे ब्रह्मान्द में फैलती हुई पूरा हमारा वायू मंदल चेंज होता हुआ हर तरफ positivity हर तरफ सात्विक विचार हर तरफ प्रेम परमात्मा का अलोकिक प्रेम और प्रकाल पूरे वायू मंदल में फैलता हुआ पूरी धर्थी के नीचे फैलता हुआ पेड़ पोधे पशु पक्षी सब इस उर्जा को एब्सॉब करते हुए प्रेम और करूना के भाव को महसूस करे अपने हृदय में सभी को शमा करते हुए और हर एक आत्मा से शमा मांगते हुए जाने अंजाने में कभी किसी का दुख दिल दुखाया किसी को कश्ट दिया शमा मांते हुए खुद को शमा करते हुए इस अलोकिक प्रेम और प्रकाश की अविरल धारा में खुद को ट्रांस्फोम होते देखे एनरजी फिल्ड एक्सपेंड होता जा रहा है अपने विराट स्वरूप के दर्शन करें अपने मल्टी डाइमेंशनल स्वरूप को पहचाने देखें महसूस करें विजुलाइज करें अपनी शक्तियों को पहचानते हुए उनसे कनेक्ट होते हुए मुस्कुराते हुए अभार प्रकट करते हुए सभी उर्जा का सभी स्पोर्टिव उर्जा का इस ग्रिड का खुद का अपने चक्रास को एकदम बैलेंस में होते हुए देखें अलाइनमेंट में देखें और ये उर्जा लगातार 24 गंटे 7 दिन आपके उर्जा शेत्र में बहती रहे जब तक ज़रूरी है ताकि और अधिक क्लिंजिंग हो सके और अधिक प्योरिफिकेशन हो सके और ये प्रोसेस रात भर चलता रहे नख्या क्यों टो अग्याव बाप्याव बपस्तापके और अधिकर! झाल, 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 झाल.